Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वहां आपके बेहतरीन इन्वेस्टमेंट प्लान है जो आपका पैसा बनाएंगे भी और बचाएंगे भी। आज मैं आपके लिए काम की खबर लाया हूं। हालांकि खबर थोड़ी सी पुरानी है लेकिन आपके काम की है। Accident पर सुप्रीम कोर्ट का एक ऐतिहासिक फैसला आया हुआ है। कब का क्या है? बीमा कंपनियों को हर कीमत पर देना होगा मोटर दुर्घटना का मुआवजा। सड़क पर Accident हो जाते हैं, डेथ हो जाती है पीड़ित की, तो उसमें मुआवजा जो राशि है वो कैसे क्लेम होती है, क्या है उसका डिसीजन सुप्रीम कोर्ट का, वो देख लेते हैं हम। इस पे छोटा सा वीडियो है, चलते हैं। तो मोटर दुर्घटना के पीड़ित के लिए मुआवजे की बात कर रहे हैं हम, ध्यान रखना। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, क्या कहा है सबसे पहले देख लेते हैं। सड़क पर मोटर दुर्घटना के पीड़ित के लिए मुआवजे का दावा भविष्य की संभावना का अधिकार है, चाहे पीड़ित या फिर मृतक की कोई नियमित आमदनी हो या नहीं हो। कहने का मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है चाहे से व्यक्ति जो मरने वाला पीड़ित व्यक्ति है, मृतक व्यक्ति है, उसकी कमाई हो या नहीं हो, लेकिन अगर उसका दुर्घटना हुआ है तो उस दुर्घटना से उसको मुआवजा दिया जाएगा। अब कैसा, तो वो देखो इधर। सुप्रीम कोर्ट के दो जजों की खंडपीठ ने अपने फैसले में कहा है कि जिसकी मृत्यु के समय कोई आय नहीं थी, उनके कानूनी उत्तराधिकारी भी भविष्य में आय में वृद्धि को जोड़कर भविष्य की संभावनाओं के अधिकार हकदार होंगे। कहने का मतलब कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, स्टूडेंट की पढ़ने के दौरान डेथ हो गई, कोई मान लीजिए बी फार्मा कर रहा है, इंजीनियरिंग कर रहा है, कोई भी स्टूडेंट है एक्स वाई जेड, उसकी डेथ हो गई, तो उसकी डेथ के बाद उसके माता पिता उसके नॉमिनी हो गए, या मान लो उसकी शादी हो रखी है तो उसकी पत्नी उसकी नॉमिनी हो गई। तो उस केस में जब वो व्यक्ति कुछ नहीं कमा रहा था तो भी उसे उसकी आय जोड़ी जाएगी। देखो death claim कैसे होगा, एक तो death claim में ये देखा जाता है कि वो व्यक्ति क्या कर रहा है और भविष्य में क्या करेगा, दोनों चीज है, व्यक्ति क्या कर रहा है और भविष्य में क्या कर रहा है। मान लो कोई स्टूडेंट अभी करंट में कुछ ही नहीं कर रहा, इंजीनियरिंग कर रहा है, लेकिन वो भविष्य में तो कुछ करेगा ना, भविष्य में कार्य करेगा, उससे उसकी आय होगी, तो उस आय को ही मानकर फिर उसको death claim दिया जाता है। देखो इसमें और चीज कही गई है, जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस संजीव खन्ना की पीठ ने कहा कि इस बात की उम्मीद नहीं है कि मृतक अगर किसी भी सेवा में नहीं था या उसकी नियमित आय रहने की संभावना नहीं है या फिर उसकी आय स्थिर रहेगी या नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है। कोई मजदूर हो, कोई स्टूडेंट हो, या कोई नौकरी पेशा हो, कोई सरकारी कर्मचारी हो या प्राइवेट कर्मचारी हो, घरेलू स्त्री हो, कोई भी हो एक्स वाई जेड।
अगर उसकी डेथ हुई है मोटर दुर्घटना में तो उसे मुआवजा राशि दी जाएगी। अब इसी में देखो एक चीज मैं ये क्लियर करता हूं, देखो अब Union Bank of Union of India द्वारा उठाए गए इस तर्क को कोर्ट ने खारिज कर दिया। कौन सा तर्क? कि मृतक नौकरी नहीं कर रहा था और हादसे के समय भविष्य में आय की संभावना, भविष्य की आय में वृद्धि के लिए और कुछ नहीं जोड़ा जाना चाहिए। है क्या ये असल केस है? किसी एक स्टूडेंट की डेथ का केस है जिसमें यूनियन ऑफ इंडिया ने यह कहा था कि वो स्टूडेंट था, इस कारण से उसकी आय नहीं थी और आय नहीं थी तो उसकी आय वृद्धि की संभावना के आधार पर हम उसे death claim नहीं दे सकते मोटर दुर्घटना में, ये कहा था। ठीक है, और उन्होंने कहा था इसलिए हम 12 लाख की बजाय इसको 6 लाख का ही क्लेम देंगे, उसकी आय नहीं है इसलिए आय वृद्धि की कोई संभावना भी नहीं है कि वो भविष्य में उसकी आय कितनी बढ़ेगी, उसका कैलकुलेशन भी नहीं किया जा सकता, इसलिए हम केवल मोटर दुर्घटना का जो प्राइमरी जो बीमा होता है वही देंगे, उसकी ग्रोथ के आधार पर बीमा की राशि नहीं देंगे। फिर क्या हुआ, उसकी आय का निर्धारण परिस्थितियों को देखते हुए अनुमान के आधार पर किया जाना है। इस मामले में कोर्ट ने निर्णय दिया कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अभी वर्तमान में आय नहीं प्राप्त कर रहा, कोई कुछ भी नहीं कर रहा, तो उसकी जो भविष्य में स्थितियां हैं, उसकी परिस्थितियां हैं, उसके अनुमान को देखते हुए उसकी आय का निर्धारण कर लो आप, एक लमसम आय कि वो कितना कमाएगा भविष्य में। एक बार ऐसी राशि आ जाने के बाद भविष्य की आय में वृद्धि पर अतिरिक्त राशि का भी वो हकदार होगा। आपने सपोज कर लिया, उसका कैलकुलेशन कर लिया कि ये इंजीनियरिंग का बच्चा है, तो इंजीनियरिंग का बच्चा है, कम से कम इसकी सैलरी आने वाले टाइम में दस हजार रुपए होगी, ठीक है, कम से कम। फिर दस हजार रुपए सैलरी होगी और फिर वो जब तक जिएगा उसकी सैलरी बढ़ती जाएगी, हर साल तीन परसेंट पांच परसेंट तो बढ़ेगी। तो उस हिसाब से उसको बढ़ती हुई राशि पर उसको क्या दिया जाना चाहिए, death claim दिया जाना चाहिए उसके परिवार को, नॉमिनी को। इस बात पर कोई विवाद नहीं हो सकता कि जीवन यापन की लागत में वृद्धि ऐसे व्यक्ति को भी प्रभावित करेगी, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि जैसे जैसे टाइम पीरियड आएगा, फ्यूचर आएगा, लागतें बढ़ती है, खर्चा बढ़ता है, तो उसकी इनकम भी बढ़ती है। अदालत ने माना कि दावेदार याचिका की तारीख से वसूली की तारीख तक ब्याज के साथ कुल रकम का हकदार होगा। तो क्या हुआ था, 12 लाख का क्लेम किया था स्टूडेंट के पेरेंट ने डेथ पर और उनको 6 लाख रुपए दिया गया। फिर बाद में उन्होंने ये कोर्ट में ले गए इस मामले में, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि 12 लाख भी दोगे आप, साथ में उसके ऊपर ब्याज की रकम भी दोगे, क्योंकि आपने इतना लेट किया। आप ये नहीं कह सकते कि वो बच्चा केवल पढ़ाई कर रहा था इसलिए उसकी कोई कमाई नहीं है, इसलिए भविष्य की कोई कमाई की संभावना भी नहीं है उसकी, और इस कारण से उसकी ग्रोथ के आधार पर उसको death claim नहीं दिया जाएगा। डेथ हुई है किसी भी व्यक्ति की, एक्स वाई जेड ध्यान रखना, किसी भी व्यक्ति की डेथ हो तो डेथ में दो तरह के क्लेम होते हैं। एक तो प्राइमरी क्लेम कि डेथ हो गया, उसका जो बीमा राशि है वो दी जाती है, साथ में एक और होता है उसी में कि उस व्यक्ति की इनकम कितनी है डेथ के समय, या नहीं है इनकम तो भी, दोनों ही केस में उसकी करंट इनकम को देखा जाता है अनुमान के रूप में या वास्तविक रूप में जो भी है वो देखकर, फिर उसकी ग्रोथ की संभावनाओं को देखा जाता है और फिर इन दोनों को मिलाकर उसका death claim दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि बीमा कंपनियों को हर कीमत पर देना होगा मोटर दुर्घटना का मुआवजा, और वो भी बढ़ती हुई राशि के साथ, और वो भी किस रूप में कि जो सड़क दुर्घटना में मारा गया है व्यक्ति उसकी आय हो या नहीं हो, वो कमाता हो या ना हो, या वो स्टूडेंट हो या कोई कोई भी हो, घरेलू व्यक्ति हो, किसी भी प्रकार का कोई भी व्यक्ति हो, वो भविष्य में कमाएगा जरूर। तो वो भविष्य में जो कमाएगा उसकी योग्यता के आधार पर उसको अनुमान लगाया जाए उसकी राशि का, और उसकी ग्रोथ के अनुसार उसको दुर्घटना बीमा की राशि दी जाए। उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर करें। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण share market, national pension scheme, CCS NPS rules, PPF public provident fund, fixed deposit schemes, gold investment schemes, SBI की स्कीम्स, पोस्ट ऑफिस की स्कीम्स, एमएस एक्सेल की complete master series, computer mobile solutions और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान्स की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वहां आपको ये सारे निवेश के प्लान दिखेंगे जहां आपका पैसा बनेगा भी और बचेगा भी। आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।